नमस्कार मेरे चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है और आज इस वीडियो में हम टेरेंटूला हिस्पेनिका होमेपैथिक दवा के मानसिक लक्षनों की चर्चा करेंगे वीडियो को पुरा अवश्य देखें ताकि आप पूरी तरह से समझ पाएं तो आएए समझते है टेरेंटूला एक तरह का श्पैनिस मक्री के सामराज का प्रतिनी दी है और इसी से टेरेंटूला हिस्पेनिका होमेपैथिक दवा बनाई गई है यह दवा ट्यूबरकुलर मियाजमी के अंतरगत आता है टेरेंटूला के वेक्ति मेहनती और व्यस्त होते हैं इसमें जरते और रंगों के लिए विशेश प्यार होता है लेकिन टेरेंटूला की विशेशता अप्रतिबंधित प्रेम या स्नेल की भावना है टेरेंटूला के व्यक्ति को ऐसा महसूस होता है और प्रयाप्द आकरशक नहीं है और इसलिए उसे वह ध्यान नहीं मिलता जिसकी वह लालसा करता है तो टेरेंटूला के व्यक्ति दूसरों का अपनी तरफ ध्यान खीजने के लिए कुछ भी कार्रे करता है इनमें चमकीले रंग के कपड़ पहनना, गाना, नाचना, साथ ही शरारत, चालाकी, तेरेंटूला के इस्थिति एक ऐसे व्यक्ति की होती है जो ध्यान आकर्सित करना चाहता है लेकिन कर नहीं पाता जैसे कि यह तब हो सकता है जब कोई व्यक्ति विशेस रूप से विपरीत लिंग का ध्यान आकर्सित करने का असफल प्रयास करता है यह निराज प्रेम की इस्थिती नहीं है बलकि एक तरफा प्रेम की इस्थिती है मेटेरिया मेडिके में टेरेंटूला के विशे में एक वाक्य वर्नित है एक तरफा प्यार के दुश्परिनाव टेरेंटूला की एक अन्य मुख्य विशिस्ता जल्दिबाजी है जल्दिबाजी और आवेग यह सब टेरेंटूला को एक ट्यूबर कूलर आयाम देता है और इसे ट्यूबर कूलिनम के करीब लाता है वास्तों में एक बच्चे में टेरेंटूला को ट्यूबर कूलिनम से अल पुष्टी है। संगीत के प्रती, यह प्रेम इस प्रकार का भी हो सकता है कि मुत्र त्यागने समय सीटी बजाना, संगीत से उत्तेजित अंगो की बेचायनी, और संगीत सुनते समय एक स्थान पर घूरना, या फिर संगीत सुनते ही नृत्यक्रने की अत्यदिक इक्छा उत् टेरेंटूला को जिस तरह का शंगीत पसंद है वो बहुत तेज आवाजवली होती है सीपिया में भी टेरेंटूला का गोण है और सीपिया भी टेरेंटूला के काफी करीब है क्योंकि टेरेंटूला का विशय एक तरफा प्यार और आकरशक होना है निर्थ, आकर्षक, उन्माद और कटाक्ष दोनों में सामानने है और एक यूवा, सीपिया, अर्थात एक सीपिया का जो यूवा पुरूष है क्या यूवा इस्तरी है, वो बिल्कूल टेरेंटूला की तरह लग सकता है टेरेंटूला भी बहुत महनती होता है लेकिन यहाँ फिर से आकर्षक व्यवहार पर मैं जूर दे रहा हूँ और सीपिया दूसरों के बातों का विरोध नहीं करता जबकि टेरेंटूला में विरोध प्रमुख है सीपिया की तुलना में टेरेंटूला में चल, शरारत, विरोध और गती अधिक परमुख है टेरेंटूला के मुख्य मुख्य लक्षणों की मैं यहाँ पर एक बार चर्चा कर देता हूँ कि टेरेंटूला को क्या पसंद है और वो कैसा है नीले, हरे, लाल रंट से वो मंत्र मुक्त होता है, वो चालाक है पागलों की तरह निर्ति करना, धोखे बाजी उनमें है, भरम है कि उस पर कोई हमला होनी जाय रहा है वह अत्यदिक जल्लबाज होता है, हाँ महनती होता है, एक तरफा प्यार और निराशा, मरने मारने की धमकी देता है, संगीत के प्रती विशेस रुजाव रखता है, राख खाने की एक्छा अर्थात जो भस्न होता है, उसे खाने का उसे इक्छा करता है हाथ में विशेस बेचैनी रहती है, तेजी से चलता है, बेचैनी कभी भी इस्थिर नहीं बैठ सकता है, मानसिक और शारीक रूप से अशान, निरंतर गती में रहता है, संगीत के प्रती तो सम्वेदन सील है ही, दाहिने हाथ और बाय पैर से विशेस लगाव के साथ सरीर के विभिन हिस्सों की लागातार गती का बनाए रखना, नीन के दोरान ही हल्चल रुपती है, इसे खुली हवा पशंद है, हिस्टेरिकल स्वभाव अर्थात, ठीक होने के बावजीद बीमारी का वह दिखावा करता है, अकेले होने पर बहतर होता है, मूड में अचानक बदल संगीत से उसकी सारी सिकायते ठीक रहती है, यह सारे गुन है टेरेंटूला के, और टेरेंटूला के विशाय में उसके मासिक लक्षों के बारे में मैंने लगबग-लगबग सारी जानकारी यहां परदान कर दी है, आशा करता हूँ कि यह वीडियो अच्छी लगी होगी, अ और वीडियो को लाइक करना ना भूले, धन्यवादू